नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, अच्छे और सुखी जीवन के लिए जरूरी है कुछ नियमों का पालन किया जाए। दोस्तों, चाणक्य जी के अनुसार बताए गए नियमों का पालन करने वाले व्यक्ति को जीवन में कभी भी किसी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। दोस्तों, स्त्री हो या पुरुष, कुछ बातों का ध्यान दोनों को ही समान रूप से रखना चाहिए, अन्यथा भविष्य में भयंकर परिणामों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, मृत्यु एक अटल सत्य है। देह एक दिन खत्म हो जानी है या पूर्व निश्चित है। आमतौर पर यही माना जाता है, जब देह निष्क्रिय होती है तब इंसान की मृत्यु होती है, लेकिन कोई भी इंसान देह के निष्क्रिय हो जाने मात्र से नहीं मरता है। कई बार दोस्तों इंसान जीवित रहते हुए मृतक कहा जाता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे चौदह ऐसे दुर्गुण जो एक भी दुर्गुण यदि आपके अंदर पाया जाता है तो आप मृतक के समान हैं। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक जरूर देखिए और अच्छे तरीके से समझिए, क्योंकि चाणक्य जी के अनुसार आधा अधूरा ज्ञान सदैव घातक होता है। दोस्तों, कामबास चाणक्य जी के अनुसार जो व्यक्ति अत्यंत भोगी और काम वासना में लिप्त रहता है, जो संसार के भोगों में उलझा हुआ है, वह मृत समान है। जिनके मन की इच्छाएं कभी खत्म नहीं होती, जो प्राणी सिर्फ अपनी इच्छाओं के अधीन होकर भी जीता है, वह मृत समान है। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी हमें बताते हैं, जो व्यक्ति पूरी दुनिया से उल्टा चले, जो संसार की हर बात के पीछे नकारात्मक खोजता हो, नियमों, परंपराओं और लोक व्यवहार के खिलाफ चलता हो, वह वाम मार्गी कहलाता है। ऐसे काम करने वाले लोग मृत समान माने गए हैं। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी बताते हैं, अति कंजूस व्यक्ति भी मरा हुआ होता है। दोस्तों, जो व्यक्ति धर्म के कार्य करने में, आर्थिक रूप से किसी कल्याण कार्य में हिस्सा लेने में हिचकता है, दान करने से बचता है, ऐसा आदमी भी मृत्यु के समान है। दोस्तों, गरीबी भी सबसे बड़ा श्राप है। जो व्यक्ति धन, आत्मविश्वास, सम्मान और साहस से हीन है, वो भी मृत ही है। अत्यंत दरिद्र भी मरा हुआ है। दरिद्र व्यक्ति को दुत्कारना नहीं चाहिए, क्योंकि वह पहले ही मरा हुआ होता है, बल्कि गरीब लोगों की मदद करनी चाहिए। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी हमें बेहद अनमोल विचारों में बताते हैं, अत्यंत मूढ़ यानी मूर्ख व्यक्ति भी मरा हुआ होता है। दोस्तों, जिसके पास विवेक और बुद्धि नहीं हो, जो खुद निर्णय ना ले पाए, हर काम को समझने और निर्णय लेने में अन्य पर आश्रित हो, ऐसा व्यक्ति भी जीवित होते हुए मृत के समान है। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी हमें बताते हैं, जिस व्यक्ति को संसार में बदनामी मिली हुई है, वह भी मरा हुआ है। दोस्तों, जो घर परिवार, कुटुंब, समाज, नगर या राष्ट्र किसी भी इकाई में सम्मान नहीं पाता है, वह व्यक्ति मृत समान ही होता है। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी हमें बेहद अनमोल विचारों में बताते हैं, जो व्यक्ति निरंतर रोगी रहता है वह भी दोस्तों मरा हुआ है। स्वस्थ शरीर के अभाव में मन विचलित रहता है, नकारात्मक हावी हो जाती है, व्यक्ति मुक्ति की कामना में लग जाता है। जीवित होते हुए भी रोगी व्यक्ति स्वस्थ जीवन के आनंद से वंचित रहता है। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी कहते हैं, अत्यंत वृद्ध व्यक्ति भी मृत समान होता है। दोस्तों, क्योंकि वह अन्य लोगों पर आश्रित हो जाता है, शरीर और बुद्धि दोनों असक्षम हो जाते हैं। ऐसे में कई बार स्वयं वह और उसके परिजन ही उसकी मृत्यु की कामना करने लगते हैं ताकि उसे इन कष्टों से मुक्ति मिल जाए। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी हमें बताते हैं, क्रोध में रहने वाला भी व्यक्ति मृत समान है। दोस्तों, हर छोटी बड़ी बात पर क्रोध करना ऐसे लोगों का काम होता है। क्रोध के कारण मन और बुद्धि दोनों ही उसके नियंत्रण से बाहर हो जाते हैं। जिस व्यक्ति को अपने मन और बुद्धि पर नियंत्रण ना हो, वह जीवित होकर भी जीवित नहीं माना जाता है। दोस्तों, जो व्यक्ति पाप कर्मों से अर्जित धन से अपना और अपने परिवार का पालन पोषण करता है, वह व्यक्ति भी मृत समान ही है। दोस्तों, उसके साथ रहने वाले लोग भी उसी के समान हो जाते हैं। हमेशा मेहनत और ईमानदारी से कमाई करके ही धन प्राप्त करना चाहिए। पाप की कमाई को पाप में ही जाती है। दोस्तों, आगे आचार्य चाणक्य जी हमें बताते हैं, ऐसा व्यक्ति जो पूरी तरह से आत्मसंतुष्ट और खुद के स्वार्थों के लिए ही जीता है, संसार के किसी अन्य प्राणी के लिए उसके मन में कोई संवेदना ना हो, तो ऐसा व्यक्ति भी मृत समान है। जो लोग खाने पीने में, वाहनों में, स्थान के लिए हर बात में सिर्फ यही सोचते हैं कि सारी चीजें पहले हमें ही मिल जाएं, बल्कि किसी अन्य को ना मिल पाएं, वे मृत समान ही हैं। ऐसे लोग समाज और राष्ट्र के लिए अनुपयोगी होते हैं। दोस्तों, आकरण निंदा करने वाला व्यक्ति भी मरा हुआ होता है। चाणक्य जी के अनुसार जिसे दूसरों में सिर्फ खामियां ही नजर आती हैं, जो व्यक्ति किसी के अच्छे काम की भी आलोचना करने से नहीं चूकता, ऐसा व्यक्ति जो किसी के पास बैठे तो सिर्फ किसी ना किसी की बुराई ही करे, वह इंसान मृत समान होता है। दोस्तों, जो व्यक्ति परमात्मा विरोधी है वह भी मृत समान है। दोस्तों, जो व्यक्ति यह सोच लेता है कि कोई परम तत्व तो है ही नहीं, हम जो करते हैं वही होता है, संसार हम ही चला रहे हैं, जो परम शक्ति में आस्था नहीं रखता, ऐसा व्यक्ति भी मृत माना जाता है।
दोस्तों, जो संत ग्रंथ, पुराण और वेदों का विरोधी है, वह भी व्यक्ति मृत के ही समान है। तो दोस्तों, ये थे आचार्य चाणक्य जी के कुछ बेहद अनमोल विचार। व्यूअर्स, आई होप कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि फ्यूचर में आने वाले हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन पहुंचे आप तक सबसे पहले। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस। जय हिंद।